तो जैसा आप देख पा रहे हैं यहाँ पे ये मेरा लॉस फंक्शन का प्लॉट है, ये मेरा एक्यूरेसी का प्लॉट है। जैसे जैसे ईपोक्स बढ़ रही हैं वैसे वैसे मेरा लॉस फंक्शन जो है कम हो रहा है, और जैसे on the right hand side जैसे जैसे मेरी ईपोक्स बढ़ रही हैं वैसे वैसे मेरी एक्यूरेसी बढ़ती जा रही है। सो, जैसे आप देख पा रहे हैं इसमें बैकग्राउंड में काफ़ी सारी चीज़ें हैं, मतलब फ्रंट में भी बैकग्राउंड में भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं। तो इसमें इस इमेज में से सिर्फ अगर आपको फेस निकाल के देना है अपने मॉडल को तो उसके लिए आपको हार कास्केड चाहिए। Hi everyone, welcome to my YouTube channel. मेरा नाम मनदीप है और आज की वीडियो में मैं आपके लिए एक और end to end deep learning based project लेके आया हूं। जैसा आप मेरी स्क्रीन देख पा रहे हैं, ये प्रोजेक्ट है emotion based music recommendation system. जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है, ये एक ऐसा सिस्टम है जो कि आपको आपके ह्यूमन इमोशंस के बेसिस के ऊपर म्यूजिक रिकमेंड करेगा, या फिर आपको किस मोड में कौन से गाने सुनने चाहिए। तो आप इस प्रोजेक्ट को अपने किसी भी पर्पज़ के लिए अगर यूज़ करना चाहते हैं, बी इट आपका कोई कॉलेज का असाइनमेंट है, या फिर आपका कॉलेज का फाइनल ईयर सबमिशन है, या फिर आपकी कोई पर्सनल लर्निंग है, या फिर आपकी कोई प्रोफेशनल लर्निंग है, या फिर किसी अदर रीजन से भी अगर आप इस प्रोजेक्ट को यूज़ करना चाहते हैं, लर्न करना चाहते हैं, आप मेरे साथ कनेक्ट कर सकते हैं। मेरा नंबर अभी आपकी स्क्रीन के ऊपर फ्लैश हो रहा है, आप मुझे WhatsApp कर सकते हैं। मैं आपको पूरे प्रोजेक्ट के सोर्स कोड और उसके पूरे सेटअप के अंदर आपकी हेल्प कर सकता हूँ। तो चलिए आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। शुरुआत करने से पहले हमेशा की तरह मैं आपको बता देता हूं कि हम आज के इस वीडियो में क्या-क्या चीज़ें कवर करेंगे। आज की वीडियो में हम सारी चीज़ें कवर करेंगे कि प्रोजेक्ट का बेसिक फ्लो क्या है, उसके बाद जो है हम जो है प्रोजेक्ट का पूरा डेमो करेंगे कि बेसिकली वो कैसे काम कर रहा है, आपको पूरा वर्किंग डेमो करके दिखाएंगे। उसके बाद जो है प्रोजेक्ट के डेटा सेट कहाँ से हमने लिया है, उसके बाद जो है जुपिटर नोटबुक और मॉडल की ट्रेनिंग कैसे हुई है, और फिर हम बैक एंड और फ्रंट एंड कैसे हमने बनाया, ये सारी चीज़ें हम आज की वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो चलिए आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले है, जैसा कि मैंने बोला था कि सबसे पहले हम बात करेंगे कि प्रोजेक्ट का बेसिक फ्लो कैसे है, बेसिकली डिफरेंट मॉड्यूल्स जो हैं वो एक दूसरे से कैसे इंटरेक्ट करते हैं, क्या फ्लो है। तो चलिए सबसे पहले जैसे आप मेरी स्क्रीन देख पा रहे हैं, ये एक फ्लो है जो अब ये आप मेरी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। आपको इसकी बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए आपको मेरे माउस को फॉलो करना है, so that I where so that you can learn where I am pointing. So जैसा आप देख पा रहे हैं, सबसे पहले हम जो है इसमें एक ह्यूमन बेस्ड इमोशंस या ह्यूमन फेस की जो है हम एक इमेज देंगे जो हमारे एक ट्रेंड डीप लर्निंग मॉडल के पास जाएगी। अब वो ट्रेंड डीप लर्निंग मॉडल जो है उस based on that given image it will detect कि ह्यूमन का इमोशंस क्या है, अभी वो किस मूड में है, आ, वो हैप्पी है, सैड है, एंग्री है या किस मूड में है। तो हमारा ह्यूमन इमोशन प्रेडिक्शन होगा जो कि हमारा ट्रेनिंग डीप जो हमारा already trained deep learning model जो कि हमने किया है वो हमें प्रेडिक्ट करके बताएगा। और जो हमारा जो भी हमारा प्रेडिक्शन आएगा, हम वो प्रेडिक्शन हमारे म्यूजिक रिकमेंडेशन के लॉजिक को देंगे। Based on that मूड जो हमारा based on that human emotion जो कि हमारे मॉडल ने प्रेडिक्ट किया है, हमारा म्यूजिक रिकमेंडेशन सिस्टम हमें जो है अभी के लिए टॉप फाइव म्यूजिक रिकमेंडेशंस देता है कि हमें ये टॉप फाइव म्यूजिक रिकमेंडेशन है, इस मोड में हमें ये वाली जो है गाने जो है हमें सुनने चाहिए। ये हमारा एक बेसिक फ्लो है। अब हम अगर अब बात करते हैं डेमो के बारे में, तो जैसा आप मेरी स्क्रीन देख पा रहे हैं ये एक वेब ऐप है। इसमें बेसिकली आपको क्या करना है, इसमें आपको एक इमेज देनी है जिसमें बेसिकली ह्यूमन का फेस क्लियर हो, एटलीस्ट उसके इमोशंस रिकॉग्नाइज हो रहे हो कि वो हैप्पी है, सैड है, एंग्री है, न्यूट्रल है या कोई किसी डिफरेंट इमोशन में है। तो जैसे आप मेरी स्क्रीन देख पा रहे हैं, मैं यहाँ से कोई एक रैंडम इमेज उठा लेता हूँ। जैसे कि मान लीजिए मैंने ये आपके लिए यही वाली एक इमेज उठा ली है। ओके, सो जैसा आप देख पा रहे हैं इस इमेज को मैंने प्रीव्यू कर लिया है यहाँ पे। जैसा आप देख पा रहे हैं इस इमेज में एक चाइल्ड है या कोई एक बच्चा है जो कि एंग्री फेस में दिख रहा है, और अगर मैं इसको सबमिट करता हूँ तो ये मुझे डिटेक्ट करके देगा कि इसमें ह्यूमन इमोशन क्या है और इस इमोशन के बेसिस पे कौन सी टॉप फाइव सॉन्ग्स जो हैं रिकमेंडेड है। तो जैसा आप मेरी स्क्रीन देख पा रहे हैं, नीचे मैंने अगर स्क्रॉल किया यहाँ पे देख पर्सन इमोशन इज एंग्री जो कि हमारे मॉडल ने प्रेडिक्ट किया, and based on this prediction हमारा जो म्यूजिक रिकमेंडेशन का लॉजिक है that has given us these top five tracks की जो कि हमें सुनने चाहिए। All those all these five tracks are from Spotify के जो डेटा सेट से मैंने उठाए हैं और ये सारे इंग्लिश गाने हैं। तो जैसा आप देख पा रहे हैं इसमें एक एल्बम है, आर्टिस्ट है, नेम है या फिर पॉपुलैरिटी और एक्स्ट्रा डिटेल्स हैं about the song, but these are the top five songs. अगर मैं अब किसी दूसरे इमोशन के लिए अगर चेक करता हूँ, एक और इमोशन के लिए हम जो है डेमो कर सकते हैं। लेट्स से ये हमने लास्ट वाला हमने एंग्री इमोशन के लिए उठाया था। अब यहाँ पे ह्यूमन इज हैप्पी, अब हैप्पी के लिए आ, मैं अगर सबमिट करता हूँ सो यू कैन सी इसने फिर से दोबारा करेक्ट प्रेडिक्शन किया है कि person emotion is happy and these are the album और the these are the top five recommended music tracks which you should listen in this mode. So basically again ये सारे जो ट्रैक इंग्लिश ट्रैक्स हैं एंड ये सारे स्पॉटिफाई के डेटा सेट से उठाए गए हैं। तो ऐसे आपका जो है ये uh, काम करता है ये वाला आपका जो system emotion based music recommendation system. और अब हमारा क्योंकि और बेसिक फ्लो हो गया है, हमारा डेमो हो गया है, अब हम आगे बढ़ते हैं हमारे डेटा सेट की तरफ। डेटा सेट के लिए मैं यहाँ पे अपने इसमें आ जाता हूँ विजुअल स्टूडियो कोड में। यहाँ पे मैंने अपने पूरे प्रोजेक्ट को जो है इंपोर्ट कर रखा है। यहाँ पे वन बाय वन सारी चीज़ों को कवर करेंगे। सबसे पहले क्योंकि हम डेटा सेट के बारे में बात कर रहे हैं, डेटा सेट आप जैसे देख पा रहे हैं, मेरे पास टेस्ट और ट्रेन दो फोल्डर हैं और दोनों फोल्डर में डिफरेंट डिफरेंट इमोशंस हैं। इसमें जो है हमारे जो हैं, ये आप जैसे देख पा रहे हैं, जैसे फोल्डर का name according to the emotion किया गया है, जैसे इसमें सारे एंग्री वाले फेसेज हैं। अगर मैं आपको दिखाऊं, जैसे आप ये इमेजेस बहुत ही स्मॉल साइजेस की हैं, जैसे आप देख पा रहे हैं ये सारे जो हैं एंग्री इमेजेस हैं। उसके बाद जो है ऐसे ही फियर वाली हैं, कोई अगर फियर वाली अगर आपको दिखाता हूँ तो ये ये सारी जो है फियर वाली इमेजेस हैं। ये सारी इमेज 48 बाई 48 पिक्सल की हैं। सो ऐसे ही ये यहाँ पे हैप्पी वाली इमेजेस हैं। तो और डिफरेंट पर्सन की हैं, डिफरेंट एज ग्रुप की हैं, डिफरेंट जेंडर की हैं। ऐसे ही हमारे टेस्ट के अंदर बहुत सारी इमेजेस हैं। उसके बाद डेटा सेट की मैं अगर बात करूँ तो जैसे मैंने आपको बताया था, हमारे पास एक सीएसवी फाइल भी है जिसमें हमने जो है स्पॉटिफाई का जो म्यूजिक डेटा सेट है, जहाँ से हम बेसिकली म्यूजिक रिकमेंडेशंस गेट कर रहे हैं, वो that is in this C S V. So जैसे यहाँ पे uh, जो पूरा जो स्पॉटिफाई का डेटा सेट है, नेम है, एल्बम है, आर्टिस्ट है, आईडी है, रिलीज डेट है, पॉपुलैरिटी एंड और भी बाकी सारे बहुत सारे एट्रीब्यूट्स हैं इस डेटा सेट के। हम इस डेटा सेट का यूज़ कर रहे हैं अपने म्यूजिक रिकमेंडेशंस वापस जब हम रिस्पॉन्स में रिटर्न करते हैं तो हम इस डेटा सेट का यूज़ करते हैं। तो ये हमारी हो गई डेटा सेट के बारे में बात। उसके बाद इस फोल्डर हार के फोल्डर के ऊपर मैं बाद में आऊँगा, उससे पहले हम आ जाते हैं जुपिटर नोटबुक के ऊपर। जुपिटर नोटबुक में ही हमने जो है हमारे मॉडल की सारी ट्रेनिंग और वो सारी चीज़ें किए हैं स्टेप बाय स्टेप। तो चलिए इसका स्टेप बाय स्टेप एक क्विक वर्क थ्रू करवा देता हूँ। I am not going to cover each and every word of this code, but I am going to give you a good idea about कि कहाँ पे कौन सी चीज़ क्या की गई है और वो क्यों की गई है, उसका क्या सेंस बनता है वहाँ पे करने का। तो सबसे पहले जैसे आप मेरी आ, सबसे पहली सेल में जो रिक्वायर्ड लाइब्रेरीज थी, सबसे पहला स्टेप वही होता है, मैंने उनको इंपोर्ट किया है। उसके बाद जो है हमारी जो आ, क्योंकि ये क्लासिफिकेशन प्रॉब्लम है तो हमारी जो क्लासेस हैं बेसिकली जो हम प्रेडिक्ट करना चाह रहे हैं कि वो एंग्री है, तो ये सारी हमारी क्लासेस हैं बेसिकली जो हम प्रेडिक्ट इमो, ह्यूमन इमोशंस को जो प्रेडिक्ट कर रहे हैं, तो ये सारी हमारी क्लासेस हैं। जैसे angry is a class, disgust is a class, fear is a class, happy is a class, neutral is a class, sad is a class, surprise is a class. So these are, ये सारी हमारी क्लासेस हैं। तो यहाँ पे हमने जो हमारे ट्रेन और टेस्ट डेटा को जो है बेसिकली उसको विजुअलाइज किया है कि कौन से क्लास में कितनी इमेजेस हैं, कितना डेटा है। तो जैसा आप देख पा रहे हैं हैप्पी में ट्रेन ट्रेन वाले फोल्डर में इतनी इमेजेस हैं, टेस्ट में इतनी है, न्यूट्रल में इतनी है, वो सारी। ये एक जस्ट एक एक्सप्लोरेटरी डेटा एनालिसिस का फर्स्ट स्टेप होता है कि आप ये चेक करें क्लासिफिकेशन प्रॉब्लम्स में कि आपकी कितनी क्लासेस हैं, उनमें कितना डेटा है और वो वो कैसे कैसे डिस्ट्रीब्यूटेड है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे मैंने उसको जस्ट प्लॉट किया है जो कि ऊपर जो सेम डेटा था। उसके बाद जो है कुछ एक बेसिक जो हमारी इमेजेस थी उनको हमने प्लॉट करके देखा है। जैसे आप यहाँ पे देख पा रहे हैं सरप्राइज की कोई एक सरप्राइज की इमेज, फियर की, एंग्री की, न्यूट्रल की, सैड की, डिस्गस्ट की, और सारी क्लासेस से हमने एक एक इमेज जो है यहाँ पे प्लॉट करके देखी कि वो कैसे दिख रही हैं। जैसे आप देख पा रहे हैं, एक चीज़ आज शायद आपने नोटिस की है कि नहीं की है, ये सारी इमेजेस जो हैं ब्लैक एंड वाइट में है, आरजीबी फॉर्मेट में नहीं है, ठीक है। Uh, उसके बाद बेसिकली आरजीबी फॉर्मेट में ही है, आई मीन कलर्ड फॉर्मेट में नहीं है। सो, उसके बाद यहाँ पे फिर नेक्स्ट स्टेप हमारा जो आता है डेटा प्री प्रोसेसिंग का। डेटा प्री प्रोसेसिंग में हम कुछ चीज़ें करते हैं जब हम इमेजेस के साथ डील कर रहे हैं। हम डेटा ऑगमेंटेशन करते हैं और जैसे डेटा ऑगमेंटेशन का मतलब ये होता है कि अगर आपकी कोई एक इमेज है उसके ऊपर डिफरेंट डिफरेंट इफेक्ट लगा के उसके डिफरेंट वर्जन बनाना। जैसे कि मान लो उसको जूम कर देना, उसको जूम इन कर देना, जूम आउट कर देना, उसको रोटेट कर देना, उसको बेसिकली कोई और इफेक्ट डाल देना, ताकि मॉडल को उस इमेज के काफ़ी सारे वेरिएशंस मिले और model can train very well कि हाँ ये एक जो है पर्टिकुलर टाइप की इमेज है और मॉडल उसको अकॉर्डिंगली अच्छे से रीड कर पाए। नहीं तो अगर हम सिर्फ एक टाइप की ही इमेज देंगे किसी एक पर्टिकुलर चीज़ के लिए, तो जब एक्चुअल में सिमिलर टाइप की इमेज होगी लेकिन किसी डिफरेंट एंगल से होगी या जूम इन होगी या जूम आउट होगी या डिफरेंट साइज में होगी, डिफरेंट रोटेशन में होगी, then model will not be able to predict. So इसलिए जो हमारा डेटा ऑगमेंटेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। यहाँ पे हमने जो है डेटा ऑगमेंटेशन किया है, जैसे आप देख पा रहे हैं rotation range, zoom range, width shift range, height shift range, horizontal flip करना और वो सारी चीज़ें। ऐसे ही हमने जो सेम जो है हमने टेस्ट डेटा के ऊपर लगाया, test pre processor and train data. Train pre processor के ऊपर हमने इस डेटा पाथ के ऊपर जो है हमने अप्लाई किया है। ये हमारा ट्रेन डेटा और ये हमारा टेस्ट डेटा है। उसके बाद जो हमने दो मॉडल्स ट्राई करे हैं, एक मॉडल हमने जो सी एन एन का मॉडल जो स्क्रैच से ट्राई किया, द सेकंड वन हमने एक मॉडल को जो हमने फाइन ट्यून किया है बेसिकली। तो चलिए सबसे पहले सी एन एन मॉडल की बात करते हैं। सी एन एन मॉडल, यहाँ पे हमने सी एन एन मॉडल का एक मेथड बनाया है। इसमें हमने मॉडल को क्रिएट किया है, मॉडल का ऑब्जेक्ट बनाया है। उसके बाद मॉडल में फर्स्ट कन्वोल्यूशन में हमने ये सारी चीज़ें डाली है, मतलब कि आ, ये फर्स्ट कन्वोल्यूशन लेयर है, इसमें thirty two, thirty two into three by three, three by three represents the आपका जो बेसिकली आरजीबी फॉर्मेट को रिप्रेजेंट करता है। और उसके बाद नॉर्मलाइजेशन, उसके बाद एक्टिवेशन फंक्शन हमारा रेलू है, उसके बाद फिर से नॉर्मलाइजेशन, उसके बाद मैक्स पूलिंग एंड फिर ड्रॉप आउट। ये सारी चीज़ें जो हैं कन्वोल्यूशन लेयर की पार्ट होती हैं। अगर आपको ये, ये कॉन्सेप्ट नहीं पता है तो मैंने deep learning की एक पूरी प्लेलिस्ट बना रखी है, उसके अंदर एक एक कॉन्सेप्ट को अलग से समझा रखा है, आप वहाँ पे जाके चेक कर सकते हैं। लिंक आपको जो है इस वीडियो के ऊपर लेफ्ट या राइट में कहीं पे दिख जाएगा। उसके बाद ऐसे ही दूसरी सी एन एन को ऐड किया है। बेसिकली यहाँ पे हमने अपने कॉन्वोल्यूशन सी एन एन में कॉन्वोल्यूशन न्यूरल नेटवर्क में हमने अपनी लेयर्स को डिफाइन किया है कि कहाँ पे कितनी लेयर्स हैं और कितनी लेयर में हम अपने कितने न्यूरॉन्स चाह रहे हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे ये सारा जो है अपने फिर हमारा आउटपुट वाला पार्ट आ जाता है। दैट मीन्स कि यहाँ के बाद हमारी जो लेयर्स जो हैं कम होनी शुरू हो जाएंगी। उसके बाद जैसे आप देख पा रहे हैं इसमें शुरू में एक हज़ार चौबीस है, फिर पाँच सौ बारह है, फिर दो सौ छप्पन है, फिर एक सौ अट्ठाईस है और लास्ट में जाके अगर आप नोटिस करेंगे तो हमारी सात ले सात ही न्यूरॉन होंगे। Actually these are not layers, these are number of neuron, sorry. So यहाँ पे आप जाके देख सकते हैं कि सात ही होंगे क्योंकि हमारी सात क्लासेज हैं तो इसलिए हम आ, सात ही बेसिकली जो आउटपुट हो सकती हैं और एक्टिवेशन फंक्शन हमारा जो तो यहाँ पे फिर जो हमने जो मॉडल को कंस्ट्रक्ट किया है उसको हम रिटर्न कर रहे हैं। यहाँ पे हम उस सेम ही मेथड को कॉल कर रहे हैं, उसकी समरी को प्रिंट करवाया और कंपाइल कर रहे हैं। कंपाइल में हम अपना ऑप्टिमाइजर देते हैं, लॉस फंक्शन देते हैं और कौन सी मैट्रिक्स पे हम फोकस करना चाह रहे हैं वो देते हैं। उसके बाद नीचे आ जाते हैं, फिर हमने कुछ कॉल बैक स्पेसिफाई किए हैं। कॉल बैक्स में हमारा ये होता है कि ड्यूरिंग द मॉडल ट्रेनिंग अगर बीच में हम कुछ डिसीजन लेना चाहें तो हम वो कॉल बैक्स के थ्रू ले सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए अगर आपका मॉडल की एक्यूरेसी इंक्रीज होना कम हो जाती है या बंद हो जाती है या सेम ही एक्यूरेसी रहती है, तो हम उस टाइम पे क्या कॉल बैक अप्लाई करते हैं कि we reduce the learning rate. जब हमारी जो है एक्यूरेसी कम होना शुरू हो जाती है तो जैसा आप ये देख पा रहे हैं reduce L R on plateau. Plateau मतलब कि जब आपका एक्यूरेसी वाली जो ग्राफ है वो बिल्कुल ऐसे स्ट्रेट आने लग जाती है तो हम लर्निंग रेट को रिड्यूस कर देते हैं। और किस से कितने से रिड्यूस करते हैं हम वो चीज़ यहाँ पे चीज़ें डिफाइन कर देते हैं कि आ, कितने फैक्टर से रिड्यूस करना है या क्या करना है। और एक अर्ली स्टॉपिंग का कॉल बैक होता है कि लेट से हमारा मॉडल जो है आ, एक लेवल के बाद लर्निंग रेट और वो सब अप्लाई करने के बाद भी हमारे मॉडल की एक्यूरेसी जो है एक लेवल तक पहुंच गई है, उसके बाद इंक्रीज होना बंद हो गई है, तो हम अर्ली स्टॉपिंग भी कर सकते हैं। मतलब कि हमें जो जो अचीव करना था वो अचीव हो गया है, उसके बाद हम अगर कंटिन्यू नहीं करना चाह रहे हैं तो वो अर्ली स्टॉप कर दे ताकि हमारे रिसोर्सेज बचे, मतलब कि जीपीयू या सीपीयू घंटों तक चलता ना रहे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे नीचे यहाँ पे हमने जो इसको ट्रेन किया है तो ये नीचे ट्रेन के लोग हैं, जैसे आप देख पा रहे हैं ये हमारा ट्रेन डेटा, ये वैलिडेशन डेटा है, फिफ्टी इपोक्स के लिए किया है, batch size is batch size, call back steps per eco epochs and validation steps, ये सारे हमने जो है ऊपर डिफाइन कर दिए हैं। ये जैसे आप देख पा रहे हैं validation steps, steps per epoch, call backs, ये सारी चीज़ें हमने जो है ऊपर डिफाइन कर दी है। यहाँ पे फिर हमारी जो है ट्रेनिंग हुई है। ट्रेनिंग में ट्रेनिंग होने के बाद यहाँ पे अगर मैं इवेलुएट करूँ तो ये मेरी टेस्ट एक्यूरेसी आई है रफली रफली सिक्सटी फाइव परसेंट की टेस्ट डेटा के ऊपर, ठीक है। और अगर हम सेम अगर प्लॉट कर्व करते हैं, प्लॉट से बहुत अच्छे से समझ में आता है, जैसे जैसे ईपोक्स बढ़ रही हैं वैसे वैसे मेरा लॉस फंक्शन जो है कम हो रहा है, और जैसे on the right hand side जैसे जैसे मेरी ईपोक्स बढ़ रही हैं वैसे वैसे मेरी एक्यूरेसी बढ़ती जा रही है। आप नोट करेंगे कि after a certain point, after a certain number of epoch हमारी एक्यूरेसी में बहुत ज़्यादा सुधार या बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट नहीं आया है। तो उसके बाद जो है हमने यहाँ तक जो फिफ्टी ईपोक्स तक ट्रेन किया है, तो ब्लू लाइन जो हमारी ब्लू लाइन जो है ट्रेनिंग एक्यूरेसी को रिप्रेजेंट कर रही है, और ऑरेंज लाइन जो है हमारी जो है वैलिडेशन एक्यूरेसी, वैलिडेशन मतलब कि वो एक्यूरेसी जो हमने वैलिडेशन डेटा के ऊपर जो है चलाई है, ओके। और ब्लू वाली जो हमारे ट्रेनिंग डेटा के ऊपर है, तो ऑलमोस्ट सिमिलर सी ही है। और आप जैसे देख पा रहे हैं रफली सिक्सटी फाइव से सेवेंटी परसेंट के बीच में है, ठीक है। यहाँ पे फिर जो है हमारी जो क्लासेस हैं उसके बाद जो है यहाँ पे आ जाते हैं। यहाँ पे फिर हमने कुछ प्रेडिक्शंस करके देखे हैं कि इस मॉडल को ट्रेन करने के बाद क्या प्रेडिक्शंस आ रहे हैं। उसके बाद जो हमने कंफ्यूजन मैट्रिक्स को ड्रॉ किया है। सो जैसे अगर आपको कंफ्यूजन मैट्रिक्स का पता हो, जो भी कंफ्यूजन मैट्रिक्स में जो डायगोनल पे होते हैं वो सारे करेक्ट प्रेडिक्शन होते हैं, और डायगोनल के अलावा जहाँ भी जो भी वैल्यू होती है वो इनकरेक्ट प्रेडिक्शंस होती हैं। जैसे हमारी जो सेवन क्लासेज हैं, zero one two three four five six, zero से वन तक, तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे, फर्स्ट मैं एक एक एग्जांपल बता देता हूँ। जैसे यहाँ पे हमारे प्रेडिक्टेड जीरो है, लेकिन वो एक्चुअल में सिक्स था, मतलब हमारी प्रेडिक्टेड क्लास जीरो आई लेकिन वो थी एक्चुअल में सिक्स। और यहाँ पे जो डायगोनल पे आप देख पा रहे हैं सिक्स सिक्सटी फाइव, ये हमारी बेसिकली प्रिडिक्टेड थी और ट्रूथ भी यही था, बेसिकली ट्रूथ भी यही था और प्रिडिक्टेड भी यही था। सो इसलिए डायगोनल के ऊपर जो भी प्रेडिक्शंस होती हैं कंफ्यूजन मैट्रिक्स में वो सारी करेक्ट होती हैं। उसके अलावा बाकी के जो नंबर्स होते हैं वो इनकरेक्ट होते हैं, वो आपको बताते हैं कि कहाँ पे क्या प्रेडिक्ट करना था और आपने क्या प्रेडिक्ट किया, ठीक है। उसके बाद जो हमने रेजनेट फाइव फिफ्टी मॉडल को ट्राई किया है, रेजनेट मॉडल को हमने फिर से ट्राई किया है। रेजनेट एक kind of pre trained model है जो कि इमेज क्लासिफिकेशन के टास्क के लिए ही स्पेसिफिक मॉडल है, स्पेशलाइज्ड मॉडल है। इस मॉडल को हमने उठाया और इसको हमने जो है फिर से फाइन ट्यून किया अपने डेटा सेट के ऊपर, और इस पे हमारी जो है बेसिकली एक्यूरेसी और प्रेडिक्शन रेट जो है correct prediction rate C N N model के कंपैरेटिवली थोड़ी सी बेटर आई है, ओके। तो यहाँ पे भी हम वही सारी चीज़ें कर रहे हैं जो हमने सी एन एन मॉडल के लिए की थी। यहाँ पे हम अपना इमेज का शेप दे रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे जैसे आप देख पा रहे हैं यहाँ पे हम जो है ट्रेन प्री प्रोसेसर, यानी कि यहाँ पे हम बेसिकली डेटा ऑगमेंटेशन कर रहे हैं ट्रेन डेटा के ऊपर, टेस्ट डेटा के ऊपर। उसके बाद फिर हमने जो यहाँ पे हमने ResNet model को डाउनलोड किया है। डाउनलोड करने के बाद जो है यहाँ पे देख पा रहे हैं freezing all layers except last fifty. तो जैसे ResNet model में जैसे हमने अपने कन्वोल्यूशन न्यूरल नेटवर्क मॉडल में काफ़ी सारी लेयर्स बनाई थी, ओके, इसमें भी बहुत सारी लेयर्स हैं। लेकिन हम क्या करते हैं कि जब हम किसी प्री ट्रेंड मॉडल को अपने डेटा के ऊपर फाइन ट्यून करते हैं कि तो हम किसी एक सर्टेन लेयर के बाद वाली लेयर को अनफ्रीज कर देते हैं, ताकि वो मॉडल जो हम अपने डेटा के ऊपर फाइन ट्यून कर रहे हैं तो वो हमारे डेटा के पैटर्न को अच्छे से समझ जाए और अच्छे से जो है ट्रेन हो जाए, ताकि वो फिर रेलेवेंट प्रिडिक्शंस दे। तो हमने यहाँ पे क्या किया कि हमने लास्ट की फिफ्टी लेयर्स को अनफ्रीज कर दिया है, उससे पहले वाली सारी फ्रीज होती है, मतलब कि वो लेयर्स एज it is रहेंगी। हमारे जो जब मॉडल की ट्रेनिंग होगी लास्ट की फिफ्टी लेयर्स के वेट्स और बायसेस वो सारे अपडेट्स होंगे, वो सारे अपडेट होंगे basically during the model training. ठीक है, जैसे हमने लास्ट लास्ट टाइम एक मेथड डिफाइन किया था सीएनएन के लिए, यहाँ पे भी हमने मॉडल को डिफाइन किया, ऑब्जेक्ट बनाया, उसको रिटर्न कर दिया। यहाँ पे फिर हमने जो है मॉडल बनाया, उसकी समरी प्रिंट करी और उसको कंपाइल कर दिया। कंपाइल करते time we give the optimizer loss and metrics, same वही चीज़ें जो हमने लास्ट टाइम की थी। फिर से हमने कॉल बैक्स डिफाइन किए हैं। कॉल बैक्स हमारे अर्ली स्टॉपिंग और reduce L R on plateau दोनों सेम कॉल बैक हैं, मतलब कि अगर अर्ली स्टॉप करना हो तो अर्ली स्टॉप हो जाए जब when it is required, and reduce L R on plateau जब हमारा जो एक्यूरेसी um, कम, मतलब एक्यूरेसी का प्लेटू बनना शुरू हो जाए, मतलब कि एक्यूरेसी जो है इंक्रीज होना बंद हो जाए, तो हमारी जो है लर्निंग रेट को रिड्यूस कर दे। ठीक है, उसके बाद सेम फिर हम फिर से इस मॉडल की ट्रेनिंग करी है जिसमें हमने लास्ट की फिफ्टी लेयर्स को अनफ्रीज कर दिया है। ये हमारे ट्रेनिंग के लॉग्स हैं। उसके बाद फिर हमने इसको इवेल्युएट किया है। इवेल्युएट मतलब कि हमारा जो एक्यूरेसी और लॉस फंक्शन का ग्राफ जो है वो कुछ ऐसा दिख रहा है यहाँ पे, जैसा आप देख पा रहे हैं यहाँ पे basically yellow yellow sorry orange is your validation loss and blue is your training loss. तो ट्रेनिंग लॉस हमारा काफ़ी कम हो रहा है, वैलिडेशन लॉस अराउंड फिफ्टीन ईपोक के या ट्वेल्व ईपोक्स के बाद जो है ऑलमोस्ट सिमिलर साइज आ रहा है। यहाँ पे सिमिलरली जैसे हमारा एक्यूरेसी ऑलमोस्ट उल्टा ग्राफ होता है according to your loss. So basically accuracy अगर बढ़ती है तो लेस लॉस कम होता है, लॉस बढ़ता है तो एक्यूरेसी कम होती है, दोनों एक दूसरे के रेसिप्रोकल होते हैं। उसके बाद यहाँ पे जैसे देख पा रहे हो कि अगेन यहाँ पे सिमिलरली ट्रेनिंग एक्यूरेसी थोड़ी सी ज़्यादा आ गई है, वैलिडेशन एक्यूरेसी थोड़ी सी कम है। रफली जैसे आप देखेंगे तो 65 परसेंट से ज़्यादा 68 परसेंट के आसपास जो हमारी वैलिडेशन एक्यूरेसी है।
और ट्रेनिंग एक्यूरेसी हमारी 75 परसेंट के आसपास आई है। तो कंपैरेटिवली लास्ट मॉडल से थोड़ी सी बेटर एक्यूरेसी आई है इसमें। तो हम इसी मॉडल को जो है अपने बैकएंड में यूज़ करेंगे। इसको फिर हमने जो यहाँ पे कुछ प्रेडिक्शंस करी हैं, नीचे अगर मैं प्रेडिक्शंस दिखाऊं तो यहाँ पे मेरा सेम मैंने कंफ्यूजन मैट्रिक्स को प्लॉट किया है, जैसे हमने पहले वाले मॉडल में प्लॉट किया था। ये हमारी बेसिकली कुछ हमने प्रेडिक्शंस को विजुअलाइज किया है कि यहाँ पे अगर मैं दिखाऊं तो ये जो है यहाँ पे जो हमारे प्रेडिक्शंस, मतलब कि हमने एक इमेज दी, इमेज देने के बाद हमने वो प्रेडिक्ट किया है कि किस इमेज के लिए। सो यू कैन सी कि ट्रू वाज हैप्पी, मतलब कि ये हैप्पी की इमेज थी, हमने भी हैप्पी प्रेडिक्ट किया। True was happy, we predicted as it as neutral. So ये एक इस और इमेजेस क्योंकि forty eight by forty eight size की हैं तो इसलिए यहाँ पे थोड़ी सी ब्लर दिख रही है क्योंकि हमने थोड़ा सा बड़ा साइज करके दिखाई। उसके बाद यहाँ पे जैसे ट्रू न्यूट्रल था, प्रेडिक्टेड भी न्यूट्रल, ट्रू फियर था, प्रेडिक्टेड सैड, अब यहाँ पे ट्रू एंग्री था, प्रेडिक्टेड न्यूट्रल। तो ऐसे जो है डिफरेंट डिफरेंट जो हैं हमने यहाँ पे प्रेडिक्शंस किए हैं। आप देख पा रहे हैं कि कुछ अगर ध्यान से देखेंगे तो कुछ इमेजेस में some people are not that much expressive, तो उनके फेस से समझ में नहीं आता कि वो एंग्री हैं कि नहीं हैं, are they neutral, are they happy, are they sad. So एक एग्जाम्पल के लिए मैं अगर ये वाला लूँ, इस एग्जाम्पल में जैसा आप देख पा रहे हैं एक न्यूट्रल हमने प्रेडिक्ट किया लेकिन ये है एंग्री। तो इस फोटो को अगर आप देखेंगे बाय डिफॉल्ट अगर देखेंगे तो no one would be able to say कि ये पर्सन एंग्री की फोटो है। So that's why sometimes somewhere due to less expressive faces your model may give different results. Okay, फिर यहाँ पे हमारा म्यूजिक प्लेयर यानी कि म्यूजिक रिकमेंडेशन वाला सिस्टम, म्यूजिक रिकमेंडेशन वाला लॉजिक आता है कि हमने जब हमने प्रेडिक्ट कर लिया है कि ह्यूमन का इमोशन क्या है, खुश है, दुखी है या क्या है, उसके बाद जो है हम फिर म्यूजिक रिकमेंडेशन करते हैं। जो यहाँ पे हमने जो मैंने सी एस वी शुरू में दिखाई थी उस सी एस वी को रीड किया और कुछ डिटेल्स यहाँ पे प्लॉट करके देखी हैं। ठीक है, अगर फिर से मैंने वही वो देखा है कि कौन से जॉनरे के लिए कितने सॉन्ग्स हैं, सैड के लिए 197 है, काम के लिए इतने, एनर्जेटिक के लिए, हैप्पी के लिए इतने, और वो सारे। उसके बाद थोड़ा सा नीचे आते हैं, यहाँ पे फिर रिकमेंड सॉन्ग्स का लॉजिक लिखा हुआ है based on the predict class. अगर हमारी प्रेडिक्ट क्लास एक कुछ थोड़ा सा क्विक वर्क थ्रू करवा देता है, अगर हमारी प्रेडिक्ट क्लास डिस्गस्ट है तो हम जो है म्यूजिक प्लेयर में जो, यानी कि जो हमारे बेसिकली इसमें भी एक्चुअली उन सॉन्ग्स के विद रिस्पेक्ट में मोड की मैपिंग है। तो हम यहाँ पे डिस्गस्ट अगर हमारे मॉडल ने प्रेडिक्ट किया है तो हम यहाँ पे सैड मोड वाले सॉन्ग उठाते हैं और वो हम जो है डिस्प्ले करते हैं। उसके बाद अगर हमारा हैप्पी है या फिर सैड है, मतलब इंसान खुश है या फिर दुखी है, तो we recommend कि उसे हैप्पी सॉन्ग ही सुनने चाहिए, क्योंकि अगर हैप्पी है तो अच्छी बात है और भी हैप्पी सॉन्ग सुनेगा। सैड है तो भी हमें जो है हैप्पी सॉन्ग, हैप्पी मूड वाले सॉन्ग जो है हम रिकमेंड करते हैं। जैसे फियर और एंग्री वाले दोनों same emotion, similar same emotion है फियर और एंग्री वाले, तो उस टाइम पे हम काम मूड वाले जो है, काम और कंपोज मतलब शांति वाले जो हैं गाने हम जो है रिकमेंड करते हैं। अगर हम सरप्राइज और न्यूट्रल हैं, अगर आप कोई कोई इंसान सरप्राइज है या फिर न्यूट्रल है, तो हम एनर्जेटिक मूड वाले जो हैं गाने रिकमेंड कर रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे फिर हमने कुछ न्यू इमेजेस के लिए प्रेडिक्शन किया। सो बेसिकली जैसा मैं आपको बता रहा था कि ये वाला जो मॉडल, ये वाला सॉरी हार वाला जो बेसिकली आपका जो फोल्डर था, ये मैंने आपको बोला था कि इसको मैं आपको बाद में बताऊंगा। ये अब इसका बारे में बताता हूँ कि ये है क्या। बेसिकली हमने अपने मॉडल को कुछ इमेजेस के ऊपर ट्रेन कर लिया, लेकिन बाहर की कोई रैंडम इमेजेस के ऊपर जो है, फेस डिटेक्शन के ऊपर जो है, अगर आपको वो वाली इमेजेस अपने मॉडल के लिए यूज़ करनी है तो आपको ये वाला हार कास्केड की एक डिफ़ॉल्ट एक्सएमएल आती है जो कि सी वी टू के अंदर जो क्लासीफायर के थ्रू आप यूज कर सकते हो। ये आपकी क्या करेगी, ये फ्रंटल फेस डिटेक्शन, मतलब फेस का पूरी इमेज में, लेट से आपकी इमेज में कुछ बैकग्राउंड है, कुछ और चीज़ें हैं, उस इमेज में आपका फेस डिटेक्ट कर लेगी। और फेस डिटेक्ट करके हम फिर वो उस फेस को जो है हम जो है आगे अपने म्यूजिक रिकमेंड सॉरी अपने emotion based recommendation system को देते हैं। क्योंकि आपकी जैसे अगर मैंने मैंने डेमो में भी दिखाया था, इस इमेज में भी जैसे आपके बैकग्राउंड में मैं अगर आपको कोई और दिखाता हूँ, जैसे कि ये वाली इमेज में दिखाता हूँ, इसमें भी सिर्फ एक ह्यूमन है, लेट्स से यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ। सो जैसे आप देख पा रहे हैं इसमें बैकग्राउंड में काफ़ी सारी चीज़ें हैं, मतलब फ्रंट में भी बैकग्राउंड में भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं। तो इसमें इस इमेज में से सिर्फ अगर आपको फेस निकाल के देना है अपने मॉडल को तो उसके लिए आपको हार कास्केड चाहिए, ठीक है। तो जैसे आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, क्योंकि हमने जब दो डेटा सेट के ऊपर ट्रेन किया था हमने सिर्फ फेस निकाल के ही दिया था मॉडल को। अब अगर हम मॉडल को ट्रेनिंग के बाद अगर हम एक इमेज दे देंगे जिसमें सिर्फ फेस नहीं है बाकी की चीजें हैं, so model will confuse. So जैसे इसमें इसने करेक्ट प्रेडिक्शन भी किया है, जैसे शक्ल देखने से ही समझ में आ रहा है ये पर्सन जो है परेशान है, so person emotion is disgust and it has recommended these songs.
ठीक है। सो हार कास्केड का ये पर्पस है कि किसी एक इमेज में से वो आपका फेस डिटेक्ट करके सिर्फ फेस वाला पार्ट आपको दे सकता है। ठीक है, तो हमने इसका इसलिए यूज़ किया है। फिर हमने यहाँ पे लोड एंड प्रेप इमेज किया है, उसके बाद प्रेडिक्शन एंड प्लॉट किया है। सो जैसे आप देख पा रहे हैं, जैसे हमने ये एक इमेज दी थी टेस्ट डेटा में से, उसने फिर इसको सैड प्रेडिक्ट किया और ये वाले हैप्पी वाले गाने जो हैं इसने रिकमेंड किए हैं। ये सैड प्रेडिक्ट किया था और इसने हैप्पी वाले गाने जो हैं रिकमेंड किए। ऐसे ही एक दूसरी इमेज दी थी, ये एंग्री इसने प्रेडिक्ट किया था, वो एंग्री भी था और उसने काम वाले गाने, काम मतलब शांति वाले गाने जो हैं उसने रिकमेंड किए। उसके बाद ये हमारा हो गया, ये हो गया, ये हमारा जुपिटर नोटबुक और उसकी ट्रेनिंग के बारे में हो गया। जब हम जुपिटर नोटबुक हमारा मॉडल की ट्रेनिंग हो जाती है तो हमने लास्ट में इसको सेव कर लिया है, जैसा आप ये देख पा रहे हैं। इन दोनों मॉडल को सेव करके मैंने यहाँ पे रख रखा है। आप जो भी मॉडल चाहें इन दोनों में से किसी भी मॉडल को, आ, ये सेव्ड ट्रेंड मॉडल है, इन दोनों को आपको किसी को भी यूज कर सकते हैं। अब हम क्विकली आ जाते हैं हमारे बैकएंड के कोड के ऊपर। बैकएंड का कोड हमारा ये वाला कोड है। इस कोड में जल्दी से आपको बता देता हूँ कि कहाँ पे क्या है। सबसे पहले हमने जो रिक्वायर्ड लाइब्रेरीज को इंपोर्ट किया है, उसके बाद Flask का ऑब्जेक्ट बनाया है, उसके बाद लाइन नंबर थर्टीन पे जो हमारा ट्रेंड मॉडल था उसको हमने लोड किया है, जो कि हमने ट्रेन करने के बाद सेव किया था यहाँ पे। उसके बाद जो हमने हमारी इमोशंस क्लास है, हमारी जो इमोशन क्लास है, इन सेवन में से कोई भी एक हो सकती है, उसको डिफाइन किया है। यहाँ पे हम जो हमारा म्यूजिक वाला डेटा है उसको रीड कर रहे हैं। उसके बाद लोड एंड प्रेप इमेज, जो भी हमारी इमेज आती है हम उसको रीड कर रहे हैं। और रीड करने के बाद जैसे मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे हार कास्केड का भी हम यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि हमें हमारा यूज़र हमें जो है एक सिर्फ फेस वाली इमेज नहीं देगा, वो कोई दूसरी इमेज भी दे सकता है जिसमें फेस के अलावा बाकी चीज़ें भी हैं। सो मॉडल will not, हम मॉडल को अगर हमने सिर्फ फेस के ऊपर ट्रेन किया है तो हमें उस इमेज में से सिर्फ फेस निकाल के देना है। सो उसके लिए हम हार कास्केड का यूज़ करते हैं। उसके बाद यहाँ पे वो वाला लॉजिक है कि हम अपने मॉडल के ऊपर आरजीबी और रिसाइजिंग वगैरह वो सब बेसिकली मॉडल को देने के लिए अपनी इमेज को प्रिपेयर करते हैं, ठीक है, प्री प्रोसेस एंड प्रिपेयर करते हैं। उसके बाद यहाँ पे ये वाला मेथड है प्रेडिक्ट इमोशन एंड रिकमेंड, ये उन्हीं ऊपर वाले दो मेथड को कॉल करता है, लोड एंड प्रेप इमेज जो ऊपर वाला है, और फिर यहाँ पे प्रेडिक्शंस, ये वाली जो इमेज आती है वो हम मॉडल डॉट प्रेडिक्ट मेथड को देते हैं। फिर जो हमारे प्रेडिक्शन आती है उसके बेस पे जो हम अपनी क्लास जो है प्रेडिक्ट करते हैं, और क्लास के बेस पे जो हमने प्रेडिक्ट करी है यहाँ से हम फिर रिकमेंड गाने जो है बेसिकली रिकमेंड कर रहे हैं कि ये वाले गाने इसको देने चाहिए, ठीक है। उसके बाद ये वाला ये वाला सेम लो सारा लॉजिक जो है आपका यहाँ पे कॉल होता है स्लैश प्रेडिक्ट एपीआई में। स्लैश प्रेडिक्ट हमारा एक एपीआई एंड पॉइंट है जो कि आपका एक इमेज लेगा और इमेज लेने के बाद जो है इस मेथड को कॉल करेगा। ये मेथड इन टर्न बाकी के मेथड्स को इंटरनली कॉल करके आपको इमोशन और रिकमेंडेशंस दे देता है और पूरा जो है एपीआई का रिस्पॉन्स दे देता है। अगर मैं आपको इसको पोस्टमैन पे टेस्ट करके दिखाऊं तो जैसे कि यहाँ पे पोस्टमैन में मैंने उसी सेम सेम एंड पॉइंट पे मैं कॉल कर रहा हूँ। यहाँ पे से मैं अगर आपको कोई एक इमेज दे देता हूँ, लेट से ये एक ह्यूमन फेस स्माइलिंग वाली इमेज दे देता हूँ और मैं अगर इसको सेंड करता हूँ तो मेरा ऐसा कुछ रिस्पॉन्स आ रहा है। यहाँ पे जैसे emotion is happy, these are the recommendations. Recommendation में बेसिकली आपका एल्बम आता है, आर्टिस्ट आता है, नेम आता है, पॉपुलैरिटी आती है और रिलीज डेट आती है। ये सारी डिटेल्स जो है ये देता है। और जैसे आप देखेंगे ये हमारी पांच रिकमेंडेशन होंगे, वन टू थ्री फोर और ये लास्ट वाला पांचवा ऑब्जेक्ट। तो पर रिकमेंडेशन के हमारे पांच ऑब्जेक्ट्स हैं क्योंकि हम पांच रिकमेंड करना चाह रहे हैं। तो ये हमारा बैकएंड का कोड हो गया। और सबसे लास्ट में जल्दी क्विकली जाते जाते इंडेक्स डॉट HTML यानी फ्रंट एंड का कोड, सिंपल सा कोड है, बहुत ज़्यादा है नहीं। ये स्टाइल है, स्टाइलिंग वगैरह मैं कवर नहीं करने वाला। उसके बाद हम थोड़ा सा नीचे आ जाते हैं, JavaScript का कोड मैं कवर कर देता हूँ। JavaScript का कोड ये एक फंक्शन है जो कि प्रीव्यू इमेज करता है, मतलब कि जैसे ही यूज़र यहाँ से इमेज अपलोड करेगा, यहाँ से जैसे ही अपलोड करता है तो यहाँ पे जो इमेज का प्रीव्यू, मतलब एक प्रीव्यू दिखा देता है। सो वो ये वाला फंक्शन है, ठीक है। यहाँ पे हम इमेज को रीड करते हैं और फिर उसका प्रीव्यू बना के दिखाते हैं। उसके बाद यहाँ पे सबमिट इमेज का एक फंक्शन है जो कि जब हम सबमिट फंक्शन यहाँ पे सबमिट बटन पे क्लिक करते हैं तो ये क्या करेगा, ये जो इमेज अपलोड हुई है उस इमेज को इस स्लैश प्रेडिक्ट एपीआई के साथ कॉल कर देगा, मतलब कि एक एचटीटीपी रिक्वेस्ट बना के इसको भेज देगा और स्लैश प्रेडिक्ट हमारी जो एपीआई एंड पॉइंट है बैक एंड पे उस पर उसको कॉल करेगा। तो जो भी रिस्पॉन्स आता है हम उसको डिस्प्ले कर देते हैं। अब डिस्प्ले रिजल्ट वाला नीचे एक फंक्शन है, यहाँ पे हमने जो बेसिकली जो भी हमारा रिस्पॉन्स आया पर्सन इमोशन इज, यहाँ पे हम इमोशन रिस्पॉन्स डॉट इमोशन यहाँ पर वो कर रहे हैं। और फिर रिकमेंडेशन, रिकमेंडेशंस के लिए हमने एक टेबल बनाई है। टेबल में बेसिकली हम उस टेबल में उस डेटा को फिल करते हैं, जैसे आप यहाँ पे देख पाते हैं। यहाँ पे ये हमारा पर्सन इमोशन है और ये हमारी जो रिकमेंडेशन है, album artist name blah blah blah, वो सारे जो हम एक टेबल की फॉर्म में हम जो यहाँ से दिखा रहे हैं। सो ये हमारा फ्रंट एंड का कोड था। उसके बाद क्विकली यहाँ पे requirement dot T X T में हमारी जो रिक्वायरमेंट्स हैं और बाकी की सारी चीज़ें I think हम कवर कर चुके हैं। स्टेटिक में हमारा कुछ भी नहीं है, जो हम एक स्पिनर दिखाते हैं उसकी जी I F पड़ी है। सो I think हमने सारी चीज़ें कवर कर ली हैं। अगेन अगर आपको ये प्रोजेक्ट आपके किसी भी पर्पज़ के लिए चाहिए तो आप मेरे साथ कनेक्ट कर सकते हैं, मेरा नंबर WhatsApp कर सकते हैं, जो कि मेरा नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया होगा और पिंड कमेंट में भी होगा। So that's all for this video guys, stay tuned for more such interesting videos. Till the next video, bye bye, take care.